हटो मेरी बहन के पास से, वरना मैं तुम्हारी जान ले लूंगा।
क्यों मारे मेरे भाई को? भाई, भाई आप कहाँ जा रहे हैं? भाई! अब आपको कितनी दफा कहा है कि मेरी शादी के लिए परेशान ना हो, जब होनी होगी हो जाएगी।
कैसे परेशान ना हूँ, बेटी का बाप हूँ, तेरी उम्र बढ़ती जा रही है, 2-4 साल और गुजर गए तो तेरे रिश्ते आने बंद हो जाएंगे।
कुछ नहीं होता अब्बा, अगर शादी ना भी हुई तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मैं हमेशा आपके साथ रहूंगी।
बेटियां पराए घर की होती हैं, एक न एक दिन उन्हें अपने घर जाना होता है। पहले भी तेरे इतने अच्छे रिश्ते हैं, मेरे पास पैसे नहीं थे, वरना मैं तेरी कब की शादी कर देता।
अब आप क्यों परेशान होते हैं, अल्लाह सब खैर करेगा। इंशाल्लाह हम मासूमा की शादी बड़ी धूमधाम से करेंगे, बस आप फिक्र ना किया करें।
कैसे धूमधाम से करेंगे, घर का राशन तो पूरा नहीं होता, शादी तो बहुत दूर की बात है।
मैं करूंगा अब्बा जी, बस मेरी नौकरी लग जाने दें, फिर मैं ढेर सारा पैसा इकट्ठा करूंगा अपनी बहन की शादी के लिए।
और नौकरी कौन देगा तुझे, तू तो मजदूर है, तू जैसे लोगों को लोग खैरात तो दे सकते हैं पर नौकरी नहीं।
अब्बा आप फिर वही बात कर रहे हैं, दिल ना तोड़ा करें मेरे भाई का। मेरा भाई एक दिन ज़रूर कामयाब होगा, ये एक बहन की दुआ है।
अब्बा जी मेरी बहन बिल्कुल ठीक कह रही है, इंशाल्लाह एक दिन मैं ज़रूर कामयाब होऊंगा।
आमीन आमीन। लेकिन इतना तैयार श्यार होके कहाँ जा रहे हैं?
बहन एक जगह नौकरी की उम्मीद है, बस आप लोग दुआ करें कि जल्द हो जाए
इंशाल्लाह।
तुमने सोच भी कैसे लिया कि मैं तुम्हें नौकरी दूंगा, वो भी ऑफिस बॉय की? खैर तो है।
सर मैं आपको जैसा नज़र आ रहा हूँ वैसा बिल्कुल नहीं हूँ, मैं एक हाथ से सब काम कर लेता हूँ, आपको कभी शिकायत का मौका नहीं दूंगा।
<laughs> वो तो मैं देख ही रहा हूँ। अच्छा ये बता, एक हाथ से इस दीवार पे चढ़ जाएगा?
सर आप ये कैसी बातें कर रहे हैं, ऑफिस के हवाले से जो भी काम है वो मैं कर लूँगा।
नहीं नहीं नहीं, तुम मेरे काम के बंदे नहीं हो। तुम ऐसा करो भीख मांगा करो, वही तुम्हारे लिए बेस्ट रहेगा।
सर आप अगर मुझे मुलाजमत नहीं दे सकते तो मैं चला जाता हूँ, लेकिन आपको मेरी माजूरी नज़र आ रही है, मेरी खुददारी नहीं, और खुददार लोग कभी भी भीख नहीं मांगते। बहुत शुक्रिया आपका।
Thank you.
अब्बा भाई के जज्बे की कदर है मुझे, पर असल बात यह है कि उनको नौकरी नहीं मिलेगी और हालात तो आपके सामने है, जो आप कमा के लाते हैं उसमें गुजारा नहीं होता।
हाँ बेटी, बात तो तुम सही कर रही हो, मगर हम कर भी क्या सकते हैं।
अब्बा अगर आप इजाज़त दें तो मैं कुछ कर सकती हूँ, आखिर मेरी तालीम कब काम आएगी, मुझे अच्छी से अच्छी नौकरी मिल सकती है, बस आपकी इजाज़त चाहिए।
तू सही कह रही है बेटी, ये हमारी ज़रूरत है, लेकिन ये माशरा बहुत जालिम है, अकेली लड़की को देख के कुत्तों की तरह पड़ता है।
अब्बा मैं अपनी हिफाजत करना जानती हूँ, बस आप मेरी कामयाबी के लिए दुआ करें।
चल आ जा। ओए होए, इतनी भी क्या इमरजेंसी पड़ गई है जो इतनी गर्मी में घर से बाहर निकली हो, कहीं ये गोरा रंग काला ना पड़ जाए।
बकवास बंद करो वरना जूती से मुंह तोड़ दूंगी।
अच्छा, जिससे मुंह तोड़ोगी वो जूता होगा।
ओए बगैर तो हटो मेरी बहन के पास से, वरना मैं तुम्हारी जान ले लूंगा।
क्यों मारे मेरे भाई को?
आजा भाग।
भाई, भाई आप कहाँ जा रहे हैं? भाई, अब्बा, अब्बा, अब्बा कहाँ हैं आप?
क्या हुआ बेटी, क्या हुआ, क्यों रो रही है?
अब्बा मैं इंटरव्यू देने जा रही थी, रास्ते में कुछ लोफर लड़कों ने मुझे तंग किया, भाई भी वहां आ गया, उनके बीच बहुत लड़ाई हो गई और उन्होंने भाई को बहुत मारा है।
ओए मेरे खुदाया, ये क्या कह रही है तुम? अब कहाँ है तुम्हारा भाई?
भाई अब उन लड़कों के पीछे क्या है, मैंने उसे बहुत रोका पर वो नहीं रुका।
अच्छा तुम परेशान ना हो, मैं जाके उसे ढूंढता हूँ।
यार वो टुंडे तो हमारे पीछे ही पड़ गया था। वो देखो सामने बच्चा खड़ा है, चल आजा। अब दे दे मोबाइल, कहाँ छुपा रहा है
ओए छोड़ दो बच्चे को, मैं मारूंगा तुम्हें।
यार? ये टुंडे तो यहाँ भी आ गया, चल भाग।
बेटा कौन थे ये?
बाबा ये लोग मेरे से मोबाइल खींच रहे थे, इन अंकल ने मुझे बचाया।
बहुत शुक्रिया तुम्हारा, तुमने हिम्मत का मुजाहरा करके मेरे बेटे को बचा लिया।
शुक्रिया, कोई बात नहीं है जनाब, ये सब तो मैंने इंसानियत के नाते किया।
रुको एक मिनट, जो तुमने बहादुरी का मुजाहरा किया है उस पर कुछ इनाम तो बनता है तुम्हारा। ये लो, ये कुछ पैसे रख लो।
नहीं नहीं जनाब, ये मैं नहीं रख सकता। इंशाल्लाह अल्लाह मुझे देगा जब मैं मेहनत से कमाऊंगा।
अच्छा, इसका मतलब तुम कोई काम शाम नहीं करते?
बस जनाब क्या बताऊं, मेरी माजूरी देख के मुझे कोई काम ही नहीं देता। काम करने की ख्वाहिश तो बहुत है लेकिन कोई नौकरी नहीं है।
अच्छा, अगर तुम हक हलाल की रोज़ी कमाने की ख्वाहिश रखते हो तो ये मेरा कार्ड रख लो, कल से मेरे ऑफिस आ जाना।
बहुत शुक्रिया जनाब, आपकी बड़ी मेहरबानी, आपका एहसान है मुझ पे। मैं आ जाऊँगा कल से।
बाबा ये आपने बहुत अच्छा काम किया।
चलो आ जाओ, घर चले।
बेटा कहाँ चला गया तू? मैं कब से तुझे ढूंढ रहा हूँ।
बाबा ये देखें, मुझे इस कंपनी में नौकरी मिल गई है। आपको बहुत बहुत मुबारक हो।
बेटा तुझे भी मुबारक हो। चल घर चल के तेरी बहन को खुशखबरी देते हैं।
चलें अब्बा।
आओ बेटा।
इस वीडियो को लाजमी शेयर करें, हो सकता है आपकी वजह से कोई राह रास्त पे आ जाए।